हमारा जो डेस्कटॉप का hard disk है वो 24 फोर इंटू सेवन फॉर्मेट में नहीं बनाया जाता है, क्योंकि वो जो hard disk है वो उसको 24 घंटे में कभी ना कभी बंद करना पड़ता है। लेकिन सीसीटीवी फील्ड में जो hard disk यूज करते हैं वो 24 घंटे में कभी बंद नहीं करना होता है, क्योंकि रोज का डेटा वो क्या करता है, स्टोर करता है। Hi friends, मल्टीटेक के यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार स्वागत है। मैं CCTV training प्रोवाइडर विवेक आज फिर से अपने सीसीटीवी का क्लास में हूं एक नए टॉपिक के साथ। और टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि मल्टीटेक में laptop, desktop, mobile, printer, LED TV, e vehicle, AC, इन सब की चिप लेवल रिपेयरिंग आपको कराई जाती है। एक बार आपको अगर इन सब में इंटरेस्टेड है तो ज़रूर सेंटर विजिट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि नए नए टेक्निकल जो video बने वो आपके पास तुरंत मिले। तो आज के जो हमारा टॉपिक है वो सीसीटीवी फील्ड से है और सीसीटीवी फील्ड में जो हमारा एक जो आज का टॉपिक है वो इतना इंटरेस्टेड है कि बहुत लोगों को ये नहीं पता रहता है कि सीसीटीवी के फील्ड में कौन सा hard disk यूज करें, क्योंकि सीसीटीवी जहां लोग इंस्टॉल करने जाते हैं वहां पर बस दुकान से जाते हैं और hard disk खरीद कर लाते हैं, hard disk को इंस्टॉल कर देते हैं। लेकिन सीसीटीवी फील्ड में कौन सी hard disk यूज करनी चाहिए उन लोगों को नहीं पता है, क्योंकि hard disk मार्केट में बहुत प्रकार के आते हैं। जैसे डेस्कटॉप के लिए अलग hard disk होता है, मल्टीमीडिया के लिए अलग hard disk होता है, गेमिंग के लिए अलग hard disk होता है। तो फिर हम सीसीटीवी फील्ड में कौन सा hard disk यूज करें, तो बहुत सारा अंतर होता है हर hard disk में। तो हमारे सीसीटीवी फील्ड में जो hard disk यूज होता है उस hard disk के बारे में आज इस video में हम बात करेंगे, क्योंकि हम लोग जाते हैं और नॉर्मली hard disk दुकान से खरीद के लाते हैं और अपने DVR या NVR में इंस्टॉल कर देते हैं, लेकिन हमें ये नहीं पता रहता है कि हमें कौन सा hard disk लगाना है। दुकानदार भी जो होता है वो बस hard disk दे देता है, वो हमें कुछ बताता नहीं है, तो हमें वो बताएगा भी नहीं, क्योंकि हमें मालूम होना चाहिए कि हमें सीसीटीवी फील्ड में कौन सी hard disk यूज करनी चाहिए। तो इसी बात इसी पर हम आज बात करेंगे, इसी पर video बनाने वाले हैं। तो जैसे आप देख रहे हैं हमारे पास दो hard disk है, आप यहां पर देख सकते हैं दोनों WD का hard disk है, वेस्टर्न डिजिटल, ये दोनों hard disk है, लेकिन दोनों के कलर में आप अंतर देख रहे हैं। एक आपका ये जो ब्लू है और एक आपका जो ये मेरे हाथ में वो बिल्कुल पर्पल है, ये ब्लू कलर में है, ये पर्पल कलर में है। तो ये WD जो कंपनी है वो अपना कलर से भी आइडेंटिफाई कर लेती है कि ये जो hard disk है वो कहाँ यूज करना है, किस प्रकार का hard disk है। तो चलिए इसी पर हम बात करने वाले हैं। तो मैं आपको ये बता दूं कि जब हम सीसीटीवी के फील्ड में hard disk लगाने के लिए दुकान पे जाते हैं तो दुकानदार से hard disk मांगते हैं और वो क्या करता है कि हमें डेस्कटॉप का hard disk दे देता है। वो hard disk जो डेस्कटॉप में यूज होते हैं और हम भी लेकर उसको DVR और NVR में लगा देते हैं। लेकिन नहीं, डेस्कटॉप का hard disk कभी भी हमें सीसीटीवी के फील्ड में यूज नहीं करना है। क्यों नहीं करना है? तो सीसीटीवी के फील्ड में जो hard disk यूज होनी चाहिए वो hard disk जो है 24 इंटू सेवन रन करती है, मतलब उसको हमेशा चलते रहना है। जबकि जो डेस्कटॉप की hard disk होती है वो मैक्सिमम 8 घंटे, 10 घंटे, 12 घंटे, 15 घंटे तक ही चलते हैं, उसके बाद उसको बंद कर दिया जाता है। लेकिन सीसीटीवी फील्ड में जो हम DVR NVR में hard disk लगाएंगे वो जो hard disk है उसको 24 इंटू सेवन आवर्स चलते रहना है। तो यहीं पर एक अंतर ये हो गया कि हमारा जो डेस्कटॉप का hard disk है वो 24 इंटू सेवन फॉर्मेट में नहीं बनाया जाता है, क्योंकि वो जो hard disk है वो उसको 24 घंटे में कभी ना कभी बंद करना पड़ता है। लेकिन सीसीटीवी फील्ड में जो hard disk यूज करते हैं वो 24 घंटे में कभी बंद नहीं करना होता है, क्योंकि रोज का डेटा वो क्या करता है, स्टोर करता है। तो इसका मतलब कि हमें सीसीटीवी फील्ड में जो hard disk यूज करना है वो वैसी hard disk होनी चाहिए जो 24 इंटू सेवन सेवन घंटे काम कर सके, बढ़िया तरीके से काम कर सके। तो वो hard disk होती है surveillance hard disk. अगर आप hard disk की बात करें, hard disk की कंपनियों की, तो डब्ल्यू डी हो गया, तोशिबा हो गया, सैमसंग हो गया, कंसिस्टेंट hard disk हो गया। तो इन सब hard disk में बहुत प्रकार की hard disk ये कंपनियां बनाती है। डेस्कटॉप के लिए अलग hard disk बनाती है, मल्टीमीडिया के लिए अलग hard disk बनाती है, गेमिंग के लिए अलग hard disk बनाती है। और जो सीसीटीवी फील्ड में hard disk यूज करना होता है वो hard disk होता है हमारा surveillance hard disk. मतलब किसी भी कंपनी का hard disk लीजिए, आपको ये पता लगा, लगाना होगा कि वो surveillance hard disk है कि नहीं। तो डब्ल्यू डी में तो आसानी तरीके से, आसान तरीके से पहचान सकते हैं कि जो पर्पल कलर की hard disk होती है वो surveillance hard disk होती है। surveillance hard disk मतलब कि वो hard disk जो होती है 24 इंटू सेवन घंटे काम आसानी से कर सकती है। हाँ, लेकिन कितने लोग कहते हैं कि अगर हम डेस्कटॉप का hard disk यूज कर दे DVR NVR में तो क्या दिक्कत होगी। तो आपका जो डेस्कटॉप का hard disk आपने अगर सीसीटीवी फील्ड में यूज कर दिया, DVR NVR में यूज कर दिया, तो समझिए कि डेटा हमेशा रिस्क पे रहेगा, क्योंकि वो hard disk लगातार चलते चलते उसमें एरर आ जाते हैं, कभी-कभी रिकॉर्डिंग को स्किप कर देता है। मान लीजिए आपको पीछे का कोई जरूरी फुटेज लेना है और जब आप प्लेबैक चेक कर रहे हैं तो पता चल रहा है कि वो रिकॉर्डिंग किया ही नहीं है, बीच में गैप कर दिया। तो ये सब परेशानी जो होती है वो डेस्कटॉप वाले hard disk में होती है, लेकिन वही हम surveillance hard disk यूज करेंगे तो ये सब परेशानी नहीं आएगी। तो हमें जब भी सीसीटीवी फील्ड में hard disk यूज करना है वो hard disk हमारा होना चाहिए surveillance hard disk. तो दो तरीके, दो रीजन जो है दोनों में अंतर का, डिफरेंट का। पहला यह है कि जो डेस्कटॉप का hard disk होता है वो 24 इंटू सेवन फॉर्मेट में नहीं बनाया जाता है, और जो surveillance hard disk होता है वो 24 इंटू सेवन में के फॉर्मेट में ही तैयार किया जाता है, तो वो अधिक समय तक अच्छा से रिकॉर्डिंग करता रहेगा। और दूसरी जो ये रीजन होता है, दोनों में जो डिफरेंस होता है कि क्यों नहीं यूज करना चाहिए और क्यों सर्वेलांस यूज करना चाहिए, तो ये है कि जो हमारा डेस्कटॉप का hard disk होता है उसमें रीड और राइट होता है, और surveillance hard disk में भी रीड और राइट होता है। रीड का मतलब ये होता है कि जैसे हमारे hard disk में कोई डेटा है, हम उसको पढ़ते हैं, उसका यूज करते हैं, तो वो रीड होता है। और हम अगर डेस्कटॉप में कोई काम कर रहे हैं, डाउनलोडिंग कर रहे हैं, फाइल बना के सेव कर रहे हैं, तो वो होता है राइट। तो डेस्कटॉप के हार्ड डिस्क में जो रीड और राइट का रेशियो होता है वो 50-50% का होता है, 50% रीड और 50% राइट, मतलब कि जो रीड और राइट की क्षमता होती है वो 50-50% होती है। लेकिन हमारे सीसीटीवी फील्ड में क्या होता है, राइट का काम बहुत ज्यादा होता है जबकि रीड का काम एकदम कम होता है। राइट का मतलब कि वो एक एक सेकेंड का फुटेज क्या कर रहा है, हार्ड डिस्क में स्टोर कर रहा है, मतलब कि राइट का काम लगातार चल रहा है। रीड का काम कब होता है, जैसे हम प्लेबैक देखते हैं, फुटेज लेना होता है, तो बस उसी समय रीड का काम होता है। तो जो हमारी surveillance hard disk होती है उसमें रीड जो होता है वो 20% होता है और राइट जो होता है वो 80% होता है। तो इस तरह हमें सीसीटीवी फील्ड में जो हार्ड डिस्क यूज करना चाहिए वो surveillance hard disk यूज करना चाहिए। मतलब कि जब भी अब हम जाएंगे दुकान पे हार्ड डिस्क लेने सीसीटीवी के लिए, DVR के लिए, NVR के लिए, तो हम दुकानदार से जरूर कहेंगे कि हमें surveillance hard disk चाहिए, क्योंकि दोनों के प्राइस में कोई अंतर नहीं है। लेकिन डेटा, अगर हम हार्ड डिस्क, डेस्कटॉप का हार्ड डिस्क यूज करते हैं तो डेटा रिस्क पर रहेगा और surveillance hard disk यूज करते हैं तो हमारे डेटा भी सही रहेगा, हार्ड डिस्क की लाइफ भी ज्यादा रहेगी। तो फिर इस हार्ड डिस्क को हम कैसे लगाते हैं, देखिए हम कितने लोग क्या करते हैं कि कस्टमर कहते हैं कि हमारे घर पे लैपटॉप का हार्ड डिस्क है, आप वो भी यूज कर दीजिए, और हम लोग क्या करते हैं उस हार्ड डिस्क को यूज कर देते हैं। लेकिन यूज तो कर देते हैं, वो हार्ड डिस्क में अब होगा क्या कि वो रिकॉर्डिंग करते करते बीच में हैंग भी हो जाएगा, एरर भी आ जाएगा, पता चलेगा कि दो दिन के बीच की रिकॉर्डिंग किया ही नहीं है। तो ये सब किसमें होगा, जो हम लैपटॉप का या डेस्कटॉप का हार्ड डिस्क यूज करते हैं DVR NVR में, उसके साथ होगा। लेकिन अगर हम surveillance hard disk यूज करते हैं तो ये सब उसके साथ नहीं होगा। तो आते हैं, देखते हैं एक बार DVR NVR में हार्ड डिस्क को लगाते कैसे हैं और कैसे पहचानते हैं, इसका तरीका मैं बता रहा हूं। तो जैसा कि आप मेरे पास देख रहे हैं, WD के तीन प्रकार के हार्ड डिस्क हैं। ये जो डेस्कटॉप का हार्ड डिस्क है और ये जो है ये लैपटॉप का हार्ड डिस्क है, ये भी WD का है और ये डेस्कटॉप का हार्ड डिस्क है। लेकिन ये देखिए ये ब्लू कलर का है और ये जो दिख रहा है वो पर्पल कलर का है। यहाँ पर पीसी हार्ड ड्राइव लिखा है और यहाँ पर लिखा है सर्वेलांस हार्ड ड्राइव, मतलब कि हमें सीसीटीवी फील्ड में जो हार्ड डिस्क यूज करना है वो सर्वेलांस यूज करना है। तो WD में आसानी से पहचान सकते हैं, अगर पर्पल कलर दिख रहा है तो समझिए कि वो surveillance hard disk में। इसके अलावा अगर तोशिबा का यूज करना हो, सीगेट का यूज करना हो, तो वो हमें पढ़ना होगा कि ये जो हार्ड डिस्क है वो surveillance hard disk है कि नहीं, क्योंकि प्राइस में कोई अंतर नहीं होगा। फिर लगाने के लिए कैसे हम इंस्टॉल करते हैं, तो देखिए ये NVR या DVR के साथ हमें मिलता है एक power cable, hard disk power cable, और ये एक साटा केबल मिलता है जो डेटा के लिए होता है। तो इनमें जो पोर्ट होते हैं, इसमें भी सेम पोर्ट, इस वाले में भी पोर्ट जो होगा सेम होगा, और इस वाले में जो पोर्ट होता है सेम होता है। मतलब कि ये तीनों हार्ड डिस्क हम यूज कर सकते हैं, वो हमारे सीसीटीवी में काम करेगा, दिखेगा कि रिकॉर्डिंग हो रही है, लेकिन जो बढ़िया तरीके से काम करेगा वो है हमारा surveillance hard disk. तो लगाने का तरीका ये होता है कि ये जो पावर कनेक्टर है, इसके लिए पावर कनेक्टर का पोर्ट बना रहता है, उसमें हम क्या करते हैं, कनेक्ट कर देते हैं इसको, और उसके बाद ये जो हमारा साटा केबल होता है इसको हम लगा देते हैं। ये जो साटा पोर्ट दिख रहा है इसमें, हाँ उल्टा नहीं लगेगा, जब तक लॉक देख लेते हैं किधर है उसके अनुसार ये लगेगा, उल्टा लगाएंगे तो नहीं लगेगा। उसके बाद हार्ड डिस्क को लगाने का तरीका ये होता है कि जिसमें ये चौड़ा वाला पोर्ट दिख रहा है उसमें हमारा ये पावर लग जाता है, पावर वाला, तो इसमें भी कट बना रहता है, कट को देख लेते हैं और ऐसे लगा देते हैं। कट लगाने के बाद फिर ये हमारा जो साटा केबल है इसको भी हम यूज कर लेते हैं, उल्टा नहीं लगेगा। और यूज करने के बाद यहाँ पर नीचे स्क्रू दिया रहता है, ऐसे ले जाएंगे, चार स्क्रू जो है वो DVR के साथ ही मिलेगा। यहाँ पर वायर देख लेते हैं सही तरीके से लगे, और फिर पीछे की ओर जाके और ये जो होल है उसको हम मैच कर लेते हैं। यहाँ पर जो चारों होल है हार्ड डिस्क का उसको हम मैच करके और चार ये जो स्क्रू हैं वो DVR NVR के साथ ही मिलते हैं। उसके बाद हम इसको क्या करते हैं, यहाँ पर लगाकर हार्ड डिस्क को सेट कर लेते हैं। तो आज की वीडियो में हमने ये सीखा कि जब भी हार्ड डिस्क यूज करना है वो सर्वेलांस हार्ड डिस्क यूज करना है, चाहे किसी भी कंपनी का हो, लेकिन वो हार्ड डिस्क जो होनी चाहिए सर्वेलांस हार्ड डिस्क होनी चाहिए। आज की वीडियो में हमने देखा कि हार्ड डिस्क के बारे में कि कौन सा हार्ड डिस्क हमें DVR और NVR में यूज करना चाहिए और डेस्कटॉप का जो हार्ड डिस्क है वो क्यों नहीं यूज करना चाहिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।